Dear students, welcome to GCU Learning Management System. Dear students, हम Mass Spectrometry डिस्कस कर रहे हैं। Mass Spectrometry में हमने डिफरेंट Ionization techniques जो हैं उनको डिस्कस कर लिया था, जिसमें सॉफ्ट भी थी और हार्ड Ionization techniques भी थी। आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि मॉलिक्यूल में Fragmentation किस तरह होती है, कहाँ से बॉन्ड ब्रेक होता है, और फिर साथ हम Stevenson rule भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं कि आयोनाइजेशन कैसे होती है। देखें, जो हमारा मॉलिक्यूल है, हम उसके ऊपर इलेक्ट्रॉन की बम्बार्डमेंट करा देते हैं, जैसा कि Electron Ionization में होता है, इलेक्ट्रॉन इंपैक्ट में होता है। जब बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन इसके ऊपर बम्बार्ड करवाते हैं तो इसका भी इलेक्ट्रॉन निकल जाता है और रेडिकल कैटाइन बन जाता है। एक इलेक्ट्रॉन इस मॉलिक्यूल का निकला, एक इलेक्ट्रॉन बीम से आया, तो यहां से दो इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे। अब डियर स्टूडेंट, किसी भी मॉलिक्यूल में कौन सा इलेक्ट्रॉन है जो इजीली निकलता है? यानी मॉलिक्यूल में लोन पेयर भी हो सकते हैं, पाई बॉन्ड भी हो सकते हैं, सिग्मा बॉन्ड भी हो सकते हैं। तो जिस इलेक्ट्रॉन के निकलने के चांस सबसे ज्यादा होते हैं वो लोन पेयर वाला होता है। इसकी आयोनाइजेशन एनर्जी सबसे कम होती है, इसको निकालना सबसे आसान काम होता है, क्योंकि लोन पेयर के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं they are under the attraction of one nucleus, attraction थोड़ी उन पर। उसके बाद आता है पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन और फिर फाइनली सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन। यानी अगर मॉलिक्यूल में लोन पेयर है, पाई बॉन्ड है, सिग्मा बॉन्ड सारे हैं, तो लोन पेयर वाला इलेक्ट्रॉन निकालना सबसे आसान है। फॉर एग्जाम्पल, ये हमारे पास कोई भी मॉलिक्यूल है जिसमें Y एक हेट्रो एटम है और इस हेट्रो एटम पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, यानी ऑक्सीजन हो सकता है या कोई भी फंक्शनल ग्रुप हो सकता है जिसमें लोन पेयर है, जैसे कीटोन्स में कार्बोनिल है तो उसके ऑक्सीजन पे भी लोन पेयर होता है, ईथर्स है, एस्टर्स है, इनमें ऑक्सीजन पर लोन पेयर होता है, अमाइन है और अमाइड्स हैं, नाइट्राइल्स वगैरह हैं, नाइट्रोजन पे लोन पेयर होता है। तो ये जो लोन पेयर वाला एक इलेक्ट्रॉन है, जब हम यहाँ पर बम्बार्डमेंट करेंगे, ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल जाएगा और रेडिकल कैटाइन बन जाएगा। सिग्मा इलेक्ट्रॉन नहीं निकलेंगे, मुश्किल से निकलेंगे।
इसके बाद है हमारे पास एक मॉलिक्यूल जिसमें डबल बॉन्ड यानी पाई बॉन्ड भी है और हेट्रो एटम पर लोन पेयर भी है। तो यहाँ पर भी पहले जो है वो लोन पेयर वाला इलेक्ट्रॉन निकलेगा, रेडिकल कैटाइन बन जाएगा। अगरचे यहाँ से भी इलेक्ट्रॉन निकलेगा, लेकिन प्रेफरेंस में लोन पेयर वाला जो इलेक्ट्रॉन है उसको निकालना आसान है। इसी तरह हमारे पास डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड है तो पाई बॉन्ड वाला इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा और रेडिकल कैटाइन बन जाएगा। यानी दो इलेक्ट्रॉन होते हैं जहाँ बॉन्ड होता है, एक निकल जाएगा तो यहाँ पर एक बच जाएगा, और अगर सिंगल बॉन्ड है सारे तो यहाँ पर फिर सिग्मा बॉन्ड वाला इलेक्ट्रॉन कार्बन हाइड्रोजन वाला भी हो सकता है, कार्बन कार्बन, लेकिन चूंकि कार्बन कार्बन जो है उसकी बॉन्ड एनर्जी कम होती है तो कार्बन कार्बन वाला हाइड्रो इलेक्ट्रॉन निकालना आसान है कार्बन हाइड्रोजन से। तो इस तरह किसी भी मॉलिक्यूल में आयोनाइजेशन होने से रेडिकल कैटाइन यानी मॉलिक्यूलर आयन बनता है। अब है even electron rule, Stevenson rule. Fragmentation, जो फ्रेगमेंट बनते हैं, अब मॉलिक्यूल से मॉलिक्यूलर आयन तो बन गया, ये हमारे पास मॉलिक्यूलर आयन बन गए हैं, ये हमारे पास रेडिकल कैटाइन बन गए हैं सारे। अब रेडिकल कैटाइन ने आगे फ्रेगमेंट प्रोड्यूस करने, इसने ब्रेक होना है, fragmentation से ही हमें आगे स्ट्रक्चर का पता चलना है। अब जो fragmentation होती है ना वो यूनिमॉलिक्यूलर प्रोसेस है, यानी इसमें एक ही मॉलिक्यूल इन्वॉल्व होता है। Fragmentation बायोमोलिक्यूलर प्रोसेस नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि एक तो हम प्रेशर बहुत कम रखते हैं कि मॉलिक्यूल के कोलाइड करने के चांस बड़े थोड़े हैं कि बायोमोलिक्यूलर प्रोसेस हो जाए, और दूसरी वजह इनकी लाइफ बड़ी कम होती है, इतना टाइम नहीं होता कि दो मॉलिक्यूल कोलाइड करके एक नया फ्रेगमेंट बना दे। तो fragmentation जब भी होगी वो Unimolecular प्रोसेस से होगी। अब होगी कैसे? फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक रेडिकल कैटाइन बन गया। अब इसमें फ्रेगमेंट कैसे बनेंगे? जब ये ब्रेक होगा तो एक बन जाए रेडिकल और दूसरा बन जाए कैटाइन, यानी रेडिकल कैटाइन। एक तरीका है ब्रेक होने का, यानी इसके दो फ्रेगमेंट बने, एक रेडिकल बन गया और दूसरा कैटाइन बन गया। यह ऐसे भी हो सकता था कि इससे एक नया रेडिकल कैटाइन बनता और साथ न्यूट्रल मॉलिक्यूल निकल जाता। देखिए चार्ज, आपने चार्ज का ख्याल रखना होता है कि इस पर एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है और पॉजिटिव चार्ज है, तो नेट जो फ्रेगमेंट बनेंगे उनमें ऐसे होना चाहिए जैसे एक पॉजिटिव चार्ज और फ्री रेडिकल है, तो यहाँ पर देखें एक फ्री रेडिकल है, ये ब्लैक में और ये रेड में पॉजिटिव आयन। या अगर इससे एक और फ्री रेडिकल और कैटाइन बन गया, रेडिकल कैटाइन बन गया, तो नेक्स्ट फिर दूसरा न्यूट्रल होगा, क्योंकि उस पर फिर कोई चार्ज नहीं आ सकता। ये तो रेडिकल कैटाइन तो बन गया, चार्ज और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पहुँच गए।
अब ये जो पॉजिटिव आइन है, इस न्यूट्रल ने तो देखें एक्सेलरेट ही नहीं होना, डायरेक्ट ही नहीं होना। ये जो पॉजिटिव वाला है ये फर्दर फ्रेगमेंट बना सकता है कि इससे एक और carbocation बन जाए और पॉजिटिव चार्ज इस पर आ चुका है तो इसका मतलब है दूसरा फ्रेगमेंट फिर न्यूट्रल होगा। तो इस तरह से फ्रेगमेंटेशन होती है, इस तरह से हमारा मॉलिक्यूल ब्रेक हो सकता है कि या तो वो रेडिकल और केटाइन दो फ्रेगमेंट बना दे या फिर रेडिकल केटाइन एक नया बने और एक न्यूट्रल बन जाए। और न्यूट्रल को कुछ नहीं होने वाला क्योंकि इसने तो एक्सेलरेट नहीं होना। केटाइन फिर जो है फर्दर एक केटाइन बना देगा, चार्ज तो आ गया इस पे प्लस वन, अब दूसरे वाला फ्रेगमेंट फिर न्यूट्रल होगा। अब है कि बॉन्ड कहां कहां से ब्रेक होते हैं। देखें Stevenson rule के मुताबिक हमें देखनी है स्टेबिलिटी उस जो हमारे पास बनना है रेडिकल या केटाइन बनना है, जो फ्रेगमेंट बनना है या न्यूट्रल मॉलिक्यूल बनना है, सबसे पहले तो उसकी स्टेबिलिटी इंपॉर्टेंट है। वहां से बॉन्ड ब्रेक होगा जहां से स्टेबल कोई फ्रेगमेंट बनेगा। तो सबसे जो एनर्जेटिकली मोस्ट फेवरेबल प्रोसेस होगा वो फ्रेगमेंट बनाएगा। मींस जिससे बनने वाला फ्रेगमेंट ज्यादा स्टेबल होगा। जैसे फॉर एग्जांपल carbocation बन रहे हैं तो स्टेबल वाला carbocation टर्शरी होता है, तो बॉन्ड वहां से ब्रेक होगा जहां पर टर्शरी carbocation बनेगा। जैसे हमारे पास ये एक मॉलिक्यूल है, ये एक अल्केन है जिसमें ये एक कार्बन ऐसा है जो क्वाटरनरी है, चार कार्बन से अटैच है, और ये वाला कार्बन जो है ये तीन से अटैच है, ये वाला कार्बन तीन से अटैच है, ये चार से। अगर यहां से ब्रेक करेंगे तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा और ये टर्शरी carbocation बनेगा, इसका मतलब है ये ज्यादा स्टेबल है, यहां से ब्रेक होने के चांस ज्यादा है। तो एनर्जेटिकली फेवरेबल प्रोसेस कौन सा होता है जिसमें बनने वाला फ्रेगमेंट ज्यादा स्टेबल होता है। पॉजिटिव चार्ज, अब दो फ्रेगमेंट बन जाएंगे, पॉजिटिव चार्ज किस पर आएगा जिसकी आयोनाइजेशन एनर्जी लो होगी, साफ सारा वही इलेक्ट्रॉन लूज करना पसंद करेगा जिसकी आयोनाइजेशन एनर्जी लो होगी। जैसे मैंने पहले बताया लोन पेयर वाले इलेक्ट्रॉन पहले निकलना पसंद करते हैं। नेक्स्ट, फ्रेगमेंट जो सबसे स्टेबल आयन बनाता है वो सबसे फेवरेबल होता है, यानी उससे बनने वाला आयन स्टेबल। carbocation चूंकि हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, इसमें ज्यादातर कार्बन को ही हम डिस्कस करेंगे, तो carbocation में जैसे टर्शरी सेकेंडरी से ज्यादा स्टेबल है तो टर्शरी वाला फ्रेगमेंट बनने के चांस ज्यादा होंगे। नेगेटिव आयन जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे नेगेटिव चार्ज आ जाए वो तो ज्यादा स्टेबल फ्रेगमेंट होता है, अगर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे पॉजिटिव चार्ज आ जाए तो वो स्टेबल नहीं होता। तो फ्रेगमेंट वही बनेगा जिससे स्टेबल आयन बने। जैसे carbocation है तो carbocation वही बनेगा जो सबसे ज्यादा स्टेबल है, वो ज्यादा फेवरेबल होगा।
इसी तरह fragmentation वहां पर ज्यादा चांस है जहां पर ब्रांचिंग होगी। सिंपल सी बात है, जहां ब्रांचिंग होगी इसका मतलब है वहां पर स्टेबिलिटी ऑफ the carbocation ज्यादा होगी। तो जहां ब्रांचिंग होगी वहां पर ज्यादा चांस है बॉन्ड ब्रेक होने का, fragmentation का। Often loss of a neutral fragment, जहां से न्यूट्रल फ्रेगमेंट निकलता है, चूंकि न्यूट्रल मॉलिक्यूल ज्यादा स्टेबल होते हैं तो इसका मतलब है जहां से न्यूट्रल मॉलिक्यूल निकलेगा वो वाला फ्रेगमेंट भी फेवरेबल होगा, क्योंकि एक स्टेबल न्यूट्रल मॉलिक्यूल यहां से निकल गया है। तो जो स्टेबल न्यूट्रल फ्रेगमेंट ज्यादा फेवरेबल होगा उसके बनने के चांस ज्यादा होंगे। तो इस तरह Stevenson rule में जो हमारे पास fragmentation होती है वहां से होगी जहां से स्टेबल फ्रेगमेंट बनेगा। सिंपली वो स्टेबल carbocation भी हो सकता है, वहां से ब्रेक होगा, वो स्टेबल फ्री रेडिकल भी हो सकता है, वो न्यूट्रल मॉलिक्यूल भी स्टेबल हो सकता है। और जो सबसे कॉमन मोड ऑफ fragmentation है वो One bond cleavage है, जहां से एक बॉन्ड ब्रेक होता है, क्योंकि एक बॉन्ड को ब्रेक करना आसान है। जैसे हमने एक लेक्चर में डिस्कस किया था कि जो हमारे पास साइक्लिक कंपाउंड होते हैं उसकी जो Molecular ion peak होती है, Molecular ion peak की स्टेबिलिटी ज्यादा होती है, उसमें fragmentation जो होती है उसके चांस कम होते हैं। वजह क्या है? क्योंकि इनमें फ्रेगमेंट अगर प्रोड्यूस करना है तो दो बॉन्ड ब्रेक करने पड़ेंगे। और लास्ट में जो लार्ज अल्काइल ग्रुप होता है वो प्रेफरेबली लॉस्ट होता है। बल्कि ग्रुप्स जो होते हैं उनके निकलने का चांस ज्यादा होता है। तो इस तरह से Stevenson rule सिंपली ये बात याद रखें, स्टेबल आयन या स्टेबल न्यूट्रल मॉलिक्यूल बनेगा तो वहां से fragmentation इजी होगी। अब carbocation में जो सबसे लीस्ट स्टेबल होता है वो मिथाइल carbocation होता है, फिर प्राइमरी carbocation है, उसके बाद सेकेंडरी carbocation है, उसके बाद टर्शरी carbocation है, बिकॉज ऑफ हाइपर कंजुगेशन। यहाँ हम हाइपर कंजुगेशन डिस्कस करते हैं कि जो टर्शरी carbocation होता है वो ज्यादा स्टेबल होता है, क्योंकि एक तो इंडक्टिव इफेक्ट है, दूसरा hyper conjugating structures, no bond resonating structure ज्यादा बनती है। इसके बाद एलाइल है, एलाइल में ये रेजोनेंस आ जाती है। जो अलाइल जो होता है हमारे पास carbocation, तो उसमें चूंकि रेजोनेंस आ जाती है तो रेजोनेंस की वजह से उसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। तो अलाइल जो ये carbocation है ये टर्शरी से भी ज्यादा स्टेबल है। और इन सबसे ज्यादा स्टेबल जो होता है वो benzyl carbocation है। इसको हम ट्रोपोलियम आइन बीसी से वो जो फ्रेगमेंट बनता है 91 वाला, तो ये benzyl carbocation, यहाँ पर benzyl carbocation में भी रेजोनेंस होती है, जो पॉजिटिव चार्ज जो होता है ये डीलोकलाइज्ड होता है। याद रखिएगा resonance mostly dominate dominating phenomena होता है स्टेबिलिटी में इंडक्टिव इफेक्ट और हाइपर कंजुगेशन से। जहां रेजोनेंस आएगी इंडक्टिव इफेक्ट आएगा। जैसे देखें टर्शरी carbocation में बहुत ज्यादा हाइपर कंजुगेटिंग स्ट्रक्चर बनती है, इंडक्टिव इफेक्ट भी है, लेकिन हम इसको ज्यादा स्टेबल कह रहे हैं एलाइल को क्योंकि इसमें रेजोनेंस होती है।
और फिर जहां बेंजाइल में बेंजीन रिंग भी आ गई तो रेजोनेंस और ज्यादा हो जाएगी, तो इसका मतलब है ये फ्रेगमेंट और ज्यादा स्टेबल हो जाएगा। यानी अगर किसी मॉलिक्यूल में ब्रेक होने के बाद ये वाला फ्रेगमेंट बन रहा है तो इसका मतलब है ये बॉन्ड ब्रेक होगा। जैसे बेंजीन रिंग है, बेंजीन रिंग पर हमारे पास कोई भी फ्रेगमेंट लगा हुआ है, फॉर एग्जांपल ये है सी एच टू और सी एच थ्री, तो यहां से ब्रेक होगा, यहां से ब्रेक नहीं होगा, ये वाली पोजीशन से ब्रेक नहीं होगा। क्यों? यहां से ब्रेक होगा तो पॉजिटिव चार्ज रिंग पे आएगा जो कि बिल्कुल स्टेबल नहीं है। ये वाला अगर यहां से टूटेगा तो पॉजिटिव चार्ज यहां पर आएगा और ये वाला carbocation बहुत स्टेबल हो जाएगा। तो बॉन्ड वहां से ब्रेक होगा जहां से स्टेबल आयन या स्टेबल न्यूट्रल मॉलिक्यूल बनता है। ये है Stevenson rule dear students fragmentation के बारे में। नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि fragmentation की टाइप्स कौन-कौन सी होती हैं। Thank you very much.